केला एक ऐसा फल है जो पूरे साल हर मौसम में मिलता है अगर आपको केले का स्वाद पसंद नहीं है तो भी स्किन, बाल, कई तरह के तवचा रोग, घाओ, चोट के निशान और दातों का पीलापन दूर करने जिसे कई तरह के अद्बुद फाइदों के लिए केले को इसका छिलका, सहसे जुड़ी बड़ी-बड़ी बिमारियां और गंभीर तवचा रोगों को केले के छिलके की मदद से पूरी तरह ठीक किया जा सकता है जिल लोगों को सालों से पेट संबन्दी कोई ना कोई परिशानी चलती आ रही है, वो मातर एक हफ़ते में ही केले के सही उपयोग से पूरी तरह ठीक की जा सकती है और इतना ही नहीं, अगर केले खाने का सही तरीका पता हो, तो दिल की बिमारियां, किडिनी रोग और यहां तक की डाइबटी जिसी जानलेवा बिमारियों में इसके इस्तिमाल से कमाल के फर्क नजर आने लगते हैं पैरो में जुबा बारी काटा या कंकर आदी भी केले के चिलके के जरीए बीना तवचा को खोदे आसानी से निकाले जा सकते हैं कुल मिलाकर देखा जाए तो जितना साधरन ये फन लगता है उससे कई ज़ादा चमतकारीस के फाइदे हैं केला जब हमारी शरीर में पहुचता है तो इससे हमारी बोडी पर क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं केले को खाने का सही समय और सही तरीका क्या है और केले तथा उसके चिलकों के इस्तमाल से क्या-क्या लापराप्त किये जा सकते हैं आज के इस वीडियो में हम इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे शुरुआत करते हैं केले के छिलकों से हाला कि केले के छिलकों का स्वात थोड़ा कड़वा होता है लेकिन भारत के कई शहरों में केले को छिलके सहित खाया जाता है और कई लोग इसे उबाल कर फ्राय करके या सेक कर भी खाते हैं केले के छिलकों में विटामिन B6 और B12 सबसे जादा मातरा में होता है ये वही जरूरी विटामिन्स है जिनकी कमी के कारण हमारी बॉड़ी में थकावट और वीकनेस बनी रहती है और खासकर बॉड़ापे में विटामिन B12 की कमी के चलते कई हेल्थ रिलेटर प्रॉब्लम शुरू होने लगती है इसके लावा केले के छिलकों में मेगनिश्यम और पोटेश्यम भी प्रचूर मातरा में पाया जाता है हफते में कम से कम एक बार केले के छिलकों का सेबन उबाल कर या केले के साथ ही घी में फ्राई करके जरूर करना चाहिए हमारे पूरे शरीर कभार हमारे पेरों पर होता है इसलिक कई बार पेरों की एडिया, सक्त और तवचा में कॉन्स होने लगते है जादर समय जूते या सैंडल्स पहनने की वज़े से पेरों की उंगलियों और तल्वों की तवचा कड़क होने लगती है और उनमें गठान बनना शुरू हो जाती है जिनमें धीरे-धीरे दर्द भी होने लगता है इस समस्ते छुटकारा पाने के लिए एक केले की चिलके को सक्त हो चुकी जगह पर टेप से जिपका ले और फिर उपर से सौक्स याने की मोजे पहन कर राद भर के लिए छोड़ दे केले की चिलकों में पाया जाने वाला सैलेसिलिक एसिड अगले सुबह पैरों की सक्त हो चुकी तवचा को पहले से कई गुना ज़ादा नर्म बना देता है और इस प्रक्रिया को रोजाना दोहराने से तवचा पर आईकॉन्स भी धीरे-धीरे खट मोहने लगते हैं कील मुहासे और पिंपल्स अगर आपके चहरे पर बार बार पिंपल्स या कील मुहासे होते रहते हैं तो ऐसे में केले की चिलके के इस्तमाल से इन्हें पूरी तरह ठीक किया जा सकता है हफ़ते में तीन बार केले की चिलके को अपने चेहरे की तवचा पर हलके हाथों से रगड़ें केले के चिलकों में मौजुद लूटी नामक एंटी आक्सिडेंट और इसकी एंटी इंफ्लमेटरी प्रॉपर्टीज चेहरे के कील मुहासों को कम करती है और चेहरे पर नई पिंपल्स होने से भी रोखती है केले के चिलकों के अंद्रुणी हिस्से में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज पाए जाती है आँखो और होटों के आसपास मौजूद रिंकल्स याने की जूरियों को हटाने के लिए रोजाना अपने चेहरे पर केले के चिलके के अंद्रूने हिस्से को 5-10 मिनिट हलके हाथों से रखड़े और 15 मिनिट इसे अपने चेहरे पर ही लगा रहने दे देरे देरे चेहरे की तवचा में कसाव आता जाएगा और स्किन की एजिंग प्रोसेस भी स्लो होने लगेगी केले के चिलके सोराइसिस जैसी गंभीर तवचा रोगों को ठीक करने के लिए भी बहत कारगर होते हैं सोराइसिस में तवचा सूप कर पपड़ी की तरह निकलती रहती है केले के चिलकों का पेस्ट बना कर इसे नारियल की तेल के साथ मिक्स कर लें और सोराइसिस वाली तवचा पर रोजाना लगा कर रखे इससे तवचा में मौश्चर बढ़ने लगेगा और पपड़ी बनने की समस्याद धिरे धिरे खत्म हो जाएगी कई बार तवचा पर चोट या खरोज की निशान हमेशा के लिए रह जाते हैं चोट या घाव जब ठीक हो रहा हो उस दोरान अगर केले के चिलको को निशान वाली जगा पर रोजाना रगड़ा जाए तो तवचा पर चोट का निशान नहीं रहता और घाव पूरी तरह ठीक हो जाने पर तवचा पहले जैसी ही हो जाती है तवचा पर अगर बार-बार मस्से निकलते हो तो रोजाना उस मस्से वाली जगा पर केले की चिलके का एक तुकड़ा टेप या बैंडेट से चिपका कर रखे धिरे-धिरे मस्से का आकार कम होने लगेगा दातों का पीला पन दातों की सफाई ठीक तरह से नहीं करने पर धिरे-धिरे दातों में पीला पंजबने लगता है जो की आगे चलके दातों में सड़न का कारण बन सकता है रोजाना सुबह केले के छिलकों को दातों पर रगणने से, दातों में आया पीला पंतेजी से कम होने लगता है और दाद पूरी तरह सफेद और चमकदार दिखाई दने लगते हैं मच्छर के काटने पर मच्छर के काटने पर तवचा में तेज खुजली होना शुरू हो जाती है जिसकी वज़र से तवचा पर बड़े बड़े चक्ते भी बन जाते हैं मच्छर के काटने के बाद अगर उस जगापर केले के छिलकों को रगल लिया जाए तो खुजली में तुरन तारा मिलता है केले के चिलके के इस पानी को अपने घर के पेड़ पोदों में डालें। इसे पेड़ों की ग्रोध भी अच्छी होती है और पोद है मुर्जाते भी नहीं। केले के चिलकों के बाद अब बात करते हैं केले खाने से जुड़े कुछ अद्बुत फाइदों के बारे में केला हमारे दिल की सेहत के लिए अच्छा माना जाता है क्यूंकि केले में potassium और fiber अधिक और sodium कम मात्रा में मौझूद होता है जिससे blood pressure maintain रहता है केले में मौझूद nutrient हमारी arteries में जमने वाले बुरे cholesterol को कम करने में काफी मदद करते हैं जिससे हमारा cardiovascular system strong होता है और हम heart attack जिसी गंभिर बिमारियों से हमेशा के लिए दूर रहते हैं केला एक मात्र ऐसा फल है जो dust याने की lose motion और cups दोनों में ही उपयोगी होता है पेट खराब या food poisoning उल्टी dust आदी जैसी problem होने पर केले खाने से शरीर में energy बनी रहती है पेट दर्द में आराम मिलता है और bowel moment smooth हो जाता है एनीमिया या खून की कमी शरीर में iron और खून की कमी होने पर केले का सेवन करना बहत फाइदे मन होता है खासकर महिलाओ में एक उम्र के बाद एनीमिया और weakness जिसी समस्या शुरू हो जाती है जिससे शरीर कमजोर पढ़ने लगता है रोजाना केले के सेवन करने से कुन की कमी भी दूर होती है और चक्कर, ठकान अना और सरदर जिसी प्रॉबलम पूरी तरह ठीक हो जाती है केले के अंदर ब्रोमलिन नामक एन्जाइम होता है जो कि हमारी बॉडी के सेक्शुल हॉर्मोन्स को पूस्ट करता है जो लोग गुप्त रोग या किसी तरह की सेक्शुल कमजोरी से जूज रहे हैं उन्हें अपने रगुलर डाइट में केले को जरूर शामिल करना चाहिए तो दोस्तों ये थे केले और केलो के चिर्कों से जुड़े कुछ अगभूत फायदे अगर आपको इसी तरह किसी और फल सप्लिमेंट ये डाइट से जुड़ी जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट के जरीए जरूर बताए अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक को शेयर करना ना भूले